उत्तराखंड नकल विरोधी कानून के तहत पहली F I R दर्ज की गई है। उत्तरकाशी में रविवार को पेपर लीक की अफवाह फैलाने वालों के खिलाफ ये एक्शन लिया गया है। उत्तराखंड सरकार का कहना है कि पेपर शांतिपूर्वक तरीके से संपन्न हुआ है। साथ ही सरकार ने यह भी कहा है कि पेपर लीक की अफवाह फैलाने वालों पर कठोर कार्रवाई की जाएगी। वहीं प्रदेश के अपर पुलिस महानिदेशक अपराध एवं कानून व्यवस्था वी मुरुगेशन का कहना है कि उत्तरकाशी में रविवार को एक अभ्यर्थी द्वारा यह अफवाह फैलाई गई थी और कुछ न्यूज पोर्टल में भी इसे प्रकाशित किया गया था कि पटवारी भर्ती परीक्षा का रविवार को हुआ पेपर लीक हो गया है, जिसका कोई प्रमाण नहीं था। ऐसे में कुछ लोगों के खिलाफ उत्तरकाशी जनपद में नकल अध्यादेश कानून के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है।
में जो प्रिंसिपल्स थे और एस डी एम के द्वारा भी इंस्पाइट उन्होंने एक गलत तरीके से भ्रामक सूचना है अपने ऑनलाइन में प्रसारित कराया। तो उससे जो हमारे जो नया एक्ट जो कुछ डाउट्स थे उनके, वो डाउट को दूर कर दी गई, क्लियर कर दी गई वहीं पे जो कॉलेज में जो प्रिंसिपल्स थे और एस डी एम के द्वारा भी इंस्पाइट उन्होंने एक गलत तरीके से भ्रामक सूचना है अपने ऑनलाइन में प्रसारित कराया। तो उससे जो हमारे जो नया एक्ट जो कुछ डाउट्स थे उनके, वो डाउट को दूर कर दी गई, क्लियर कर दी गई वहीं पे जो कॉलेज में जो प्रिंसिपल्स थे और एस डी एम के द्वारा भी इंस्पाइट उन्होंने एक गलत तरीके से भ्रामक सूचना है अपने ऑनलाइन में प्रसारित कराया। तो उससे जो हमारे जो नया एक्ट जो कुछ डाउट्स थे उनके, वो डाउट को दूर कर।
सुदीप हमारे विशेष संवाददाता बने हुए हैं, सीधा उन्हीं का रुख करते हैं। सुदीप, देखिए किस तरीके से परीक्षा लीक होने की जो अफवाह फैलाई गई उसके खिलाफ F I R दर्ज की गई है। कहीं ना कहीं इस जैसी घटनाओं को रोकने की जरूरत है, क्योंकि लोगों तक और खासतौर से युवाओं तक ये बड़ा गलत संदेश जा रहा है इसके माध्यम से। और ऐसे में जो पहल की गई है सरकार की तरफ से वो सराहनीय है कि अब कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
जी बिल्कुल, देखिए यही वजह है कि बीती दस तारीख को यानी परीक्षा से दो दिन पहले ही मुख्यमंत्री ने विशेष परिस्थितियों में जो नकल विरोधी अध्यादेश था राजभवन भेजा, जिसको राजभवन ने तत्काल मंजूर किया और अब ये कानून बन चुका है, क्योंकि बारह तारीख को परीक्षा होनी थी। राज्य सरकार चाहती थी सिस्टम फेयर हो, किसी भी तरीके से गड़बड़ करने वाले न बचे। इवन तो प्रयास तो ये था और है कि गड़बड़ न होने पाए, यदि कोई गड़बड़ करता है तो बचे ना, क्योंकि पहले ये मसला पंद्रह तारीख को होने वाली कैबिनेट में आ रहा था। तो इससे ही राज्य सरकार के मुखिया की मंशा का साफ तौर पर पता चलता है। और जो नकल विरोधी कानून के तहत पहला मुकदमा उत्तरकाशी में दर्ज हुआ है, ये मामला इस प्रकार से है कि जब आपको कॉपी देता है आयोग तो उसमें दो स्टिकर्स होते हैं, ताकि कमरे में जब एक कॉपी का वितरण हो तो सब लोग एक साथ कॉपी खोलें। लेकिन एक व्यक्ति ने इल्जाम लगाया, एक आरोप लगाया कि ये ढीला था, लूज सा था, लीक सा लग रहा है, यानी इसमें छेड़छाड़ की गई है। तो इसकी जानकारी सोशल मीडिया में अफवाह की तरह फैलने लगी, जिससे प्रशासन बेबस हो गया, क्योंकि राज्य सरकार के सामने बहुत बड़ा प्रेशर है निष्पक्ष परीक्षा कराना। दूसरी ओर युवाओं का आंदोलन जारी है, प्रदेश के अलग अलग स्थानों पर लोग प्रदर्शन कर रहे हैं जब गहनता से इसकी पड़ताल हुई तो साफ तौर ये पे पता लग गया कि कहीं भी कोई पेपर लीक नहीं हुआ है। तो जो एग्जाम, जिस विद्यालय में एग्जाम हुआ था, उनके प्रबंधन की ओर से उत्तरकाशी में एफ I R दर्ज कराई गई और उसमें कुछ न्यूज़ पोर्टल्स का भी जिक्र है जिन्होंने इस सूचना को वेरीफाई नहीं किया, कंफर्म नहीं किया और बयान के आधार पर, आरोप के आधार पर खबर चला दी। तो एक ये संदेश भी है, क्योंकि ए डी जी कानून व्यवस्था से जब मेरी बातचीत हो रही थी, उन्होंने कहा देखिए पेपर कोई सामान्य चीज़ नहीं है, इसका एक प्रोटोकॉल है जिसमें ड्यूटी लगती है, जिसका एक पूरे मानक है जिसका पालन होता है, और इतने युवाओं का स्टेक जो है वो दांव पर है, तो इसमें किसी भी प्रकार की लापरवाही नहीं हो सकती। पेपर संपन्न होने के बाद भी कोई यदि गलत अफवाह फैलाता है तो वो भी अपराध है और सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है, इसकी जांच कर कार्रवाई की जाएगी।
F I R के बाद।